आजकल गर्मी बहुत बढ़ गई है और इस गर्मी के अंदर अपने शरीर को पानी अच्छे से देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो इससे हमारे स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचते हैं। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ सात ऐसी चीज़ें जो आप अपने दिनचर्या के अंदर शामिल कर सकते हैं, जिससे आपके शरीर को खूब सारा पानी तो मिलेगा ही, इसके अलावा उसको मिलेगा खूब सारी ऐसी चीजें जिससे आपका स्वास्थ्य और अच्छा होगा और बेहतर होगा। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो मैं आपको सात चीजें बताने वाला हूं इसके अंदर कैलोरीज भी ना के बराबर हैं, ताकि आपके स्वास्थ्य को किसी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। अगर आप वजन घटाना चाह रहे हैं तो वो भी उसके लिए भी आपके लिए फायदेमंद है और आपकी शुगर को भी ये बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार, मेरा नाम dr indermohan khandelwal है और मेरे जीवन का उद्देश्य है कि मैं 10 लाख वर्किंग प्रोफेशनल्स को मोटापा रहित कर उनका स्वप्न स्वरूप स्वस्थ सुंदर शरीर पाने में मदद कर पाऊं, जिसके लिए मैंने swasthians कम्युनिटी का निर्माण किया है और स्वास्थ्य संतुलन सिस्टम भी बनाया है। तो चलिए चलते हैं अपनी आज की लर्निंग की ओर। तो जैसा कि आजकल पूरे भारतवर्ष के अंदर हम कहें गर्मियां हो रही हैं और टेम्परेचर हर जगह बढ़ रहा है, और स्पेशली हम कहें नॉर्थ इंडिया के अंदर तो ये बहुत ज्यादा ऊपर तक 40 के पार भी काफी जगह पहुंच गया है। पश्चिम भारत की भी बात करें तो पुणे और कुछ ऐसे एरिया कोल्हापुर जैसे भी वहां पर हैं जहां भी टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। तो ऐसी स्थिति के अंदर हमें अपने शरीर को धूप से बचाकर रखना चाहिए और पानी भी उसे अच्छी मात्रा के अंदर देना चाहिए, ताकि किसी प्रकार की ये बढ़ती हुई गर्मी से जो उसके अंदर नुकसान पहुंचते हैं वो ना हो और किसी को भी ये लू लगने जैसी समस्याएं ना हो। तो आपको क्या करना है उसके लिए मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आप पानी अच्छे से पिए, ये सबसे बढ़िया उपाय है और इसमें कोई भी समस्या नहीं है, ये आपको हर जगह आराम से मिल जाता है। आपको बहुत ठंडा पानी नहीं पीना है, कृपया इसे मटके के अंदर डालें और मटके के पानी को इस्तेमाल करें, वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेहतर है। अगर आप बहुत ज्यादा ठंडा पानी पीते हैं या उसके अंदर बहुत ज्यादा हम कहें बर्फ मिला लेते हैं तो ये आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है और आपके पेट के अंदर जो हमारी एक वेगस नर्व होती है उसकी फ्री नर्व एंडिंग्स होती हैं, उनको ये सप्रेस करके आपकी वेगल टोन बढ़ जाता है और आपको बेहोशी तक भी आ सकती है। तो कृपया बहुत ज्यादा ठंडे पानी का प्रयोग ना करें। जो एक रूम टेम्परेचर पे पानी होता है 20 से 25 डिग्री का, वो आपके लिए बढ़िया है और इसीलिए मटके का पानी आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक है। और अगर आप घर पे आरओ का इस्तेमाल कर रहे हैं, किसी और फिल्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपके लिए एक बात और भी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि नोट करें कि आपके पानी का टीडीएस लगभग 200 के अराउंड है। काफी लोग ऐसा पानी पीते हैं जिनके अंदर जो टीडीएस की मात्रा होती है, जिसे हम टोटल डिसॉल्व सॉलिड्स कहते हैं, वो 50 से भी कम होती है। तो ऐसा बहुत ज्यादा पानी हमें नहीं पीना चाहिए, वो हमें कुछ नुकसान भी कर सकता है। तो कृपया अपने फिल्टर की टीडीएस की भी सेटिंग ठीक करा लें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस प्रकार की हेल्थ वीडियोस आपको पसंद आती हो तो अपने दोस्तों और परिवार वालों को जरूर शेयर करें ताकि वो भी जल्द और स्वस्थ और बेहतर हो जाएं। पानी के अलावा जो दूसरी चीजें जो आपको भरपूर मात्रा के अंदर पानी देंगी वो है आपकी छाछ। जी हाँ, जिसको हम बटर मिल्क भी कहते हैं। जब आपने अपने दही को बिलो लिया, मथ लिया और उससे मक्खन निकाल लिया है तो अब जो आपके पास बच जाता है उसे हम छाछ कहते हैं। इसको आप 40 से 50% डाइल्यूट करके आराम से पी सकते हैं। जितना आप पीना चाहें उतना पी सकते हैं। आपके शरीर को, और अगर आप वजन घटा रहे हैं तो उसको, आपके शुगर को या किसी को कोई भी तकलीफ नहीं देगा। इसको आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके स्वाद को और इसके स्वास्थ्य के गुणों को बढ़ाने के लिए अगर आप इसके अंदर थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाल देते हैं, एक चुटकी भर आप इसके अंदर सेंधा या काला नमक डालते हैं और साथ में ही इसके अंदर पुदीना या हम कहें तुलसी का भी इस्तेमाल करते हैं तो आपके स्वास्थ्य लाभ बढ़ जाएंगे और आपके शरीर को बहुत ज्यादा फायदे मिलेंगे। ऐसा करने से पानी तो आपको भरपूर मात्रा के अंदर मिल रहा है, इससे आपको जो और फायदा होगा ये है कि आपकी आंत का स्वास्थ्य भी और बेहतर होने वाला है, क्योंकि आपकी छाछ के अंदर जो बैक्टीरिया हैं वो भी आपकी बड़ी आंत के अंदर पहुंचेंगे और आपके लिए और फायदा करेंगे। और साथ में जो दूसरी हम कहें औषधियां और हर्ब्स आप ले रहे हैं, जैसे कि आपने तुलसी लिया या आपने लिया धनिया, ये सब भी जीरे के साथ आपकी आंत के स्वास्थ्य को और बेहतर करते हैं और आपके पेट में जो अपच जैसी समस्याएं होती हैं, जो गैस जैसी दिक्कतें होती हैं, उनको भी ये फायदा पहुंचाते हैं। तो यहीं पर जो एक और बात इंपॉर्टेंट है वो ये है कि क्या हम मीठी लस्सी पी सकते हैं? आप मीठी लस्सी पियेंगे तो आपके शरीर को एनर्जी ज्यादा मिलेगी, तो ये आपकी weight loss journey और आपकी शुगर की जर्नी को नुकसान पहुंचा सकता है एकदम से शुगर स्पाइक क्रिएट करके। तो मैं आपको हिदायत दूंगा कि कृपया चीनी वाली लस्सी इस वक्त ना पिए। जिस वक्त आप खाना खा रहे हैं उस वक्त अगर आप थोड़ी मात्रा के अंदर चीनी वाली लस्सी लेते हैं तो उससे इतनी दिक्कत नहीं होगी। दूसरा पेय पदार्थ आप यूज कर सकते हैं वो है जलजीरा। जलजीरा अपने घर में ही बनाएं, इसके अंदर भी आप मटके के पानी का इस्तेमाल करें। इसके अलावा इसके अंदर जो चीजें आपको डालनी है वो है, अगर आपके पास आंवला अवेलेबल है तो आप आंवले का इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे आपको इसमें खटास मिल जाएगा। थोड़ा नींबू इसके अंदर आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अमचूर का पाउडर आप इसके अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, या कच्चे आम का भी आप इसके अंदर प्रयोग कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके अलावा आपको इसके अंदर तुलसी, धनिया, पुदीना ये चीजें भी मिला लेनी है ताकि आपका स्वास्थ्य तो बढ़े ही, आपके शरीर को भी और स्वास्थ्य लाभ हो। और थोड़ी मात्रा के अंदर आप इसके अंदर काली मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं कि अगर आपको ये हल्का सा काली मिर्च वाला टेस्ट भी अच्छा लगता है तो चुटकी भर वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसको भी ले सकते हैं और आपके शरीर को अब जबरदस्त फायदा होगा, पानी तो मिलेगा ही, दूसरे और स्वास्थ्य लाभ भी मिलने वाले हैं। तीसरा काम जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आप अपने खीरे की स्मूदी बना सकते हैं, खीरे का जूस बना सकते हैं और इसके अंदर आप थोड़ा नींबू डाल लें और नींबू के साथ ही आप इसके अंदर हल्का सा हम कहें काला नमक या हम कहें जो सी सॉल्ट होता है जिसको हम सेंधा नमक कहते हैं उसको हल्का सा डालें। साथ में जो दूसरी चीजें आपके स्वाद को और आपके स्वास्थ्य लाभ को बढ़ाएंगी वो है पुदीना। इसके अलावा आप इसके अंदर तुलसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप इसके स्वाद और इसके ठंडाई का मजा ले सकते हैं ताकि आप बिल्कुल स्वस्थ रहें, बिल्कुल फिट रहें और आपके शरीर में किसी प्रकार की पानी की समस्या भी ना हो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और इस प्रकार की हेल्थ वीडियोस आपको पसंद आती हो तो अपने दोस्तों और परिवार वालों को जरूर शेयर करें ताकि वो भी जल्द और स्वस्थ और बेहतर हो जाएं। चौथी चीज जो आप कर सकते हैं वो है नारियल पानी। आप बिल्कुल फ्रेश नारियल पानी अगर पीते हैं तो वो भी आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। यहाँ पर जो बात आती है वो सिर्फ ये है कि अवेलेबिलिटी की, दूसरा इसके अंदर थोड़ी कॉस्टिंग आपकी जरूर बढ़ जाती है। और यहाँ पे जो एक और इंपॉर्टेंट चीज है आपके लिए जानने के लिए वो ये है कि आप कृपया हमेशा फ्रेश टेंडर कोकोनट वाटर पिए जो कि आपको ज्यादा फायदे देगा। और जब आप ये फ्रेश नारियल पानी पीते हैं इसका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा सा खारा होता है, इसके अंदर किसी प्रकार का मिठास आपको नहीं मिलता। तो आपको यही पानी पीना है, आपको ये मीठे वाला नारियल पानी नहीं पीना है, क्योंकि जब आप ये मीठे वाला नारियल पानी पियेंगे तो इसके अंदर चीनी की मात्रा, ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे कि ये आपके शुगर लेवल को थोड़ा डिस्टर्ब कर सकता है अगर आपको किसी प्रकार की शुगर की समस्या है तो, और आपके वजन को भी ये बढ़ा सकता है। तो कृपया जब भी आपको हाइड्रेशन के लिए ऐसी चीजें पीनी है तो उस वक्त आप इसको बहुत ही कम मीठे वाला है तो पी सकते हैं, लेकिन ज्यादा मीठा है तो इसको डाइल्यूट करके पिए ताकि आपके शरीर को इस प्रकार के नुकसान ना हो। जो नारियल पानी आप पीते हैं इससे आपको भरपूर मात्रा के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स मिलते हैं। इसके अंदर अच्छी मात्रा के अंदर पोटेशियम होता है, मैग्नीशियम होता है, कुछ प्रकार का इसमें सोडियम भी होता है और दूसरे इलेक्ट्रोलाइट्स भी आपको यहाँ से मिल रहे हैं। तो आपके शरीर के अंदर जब ये इलेक्ट्रोलाइट्स अच्छी मात्रा के अंदर होते हैं तो आपके पसीने के साथ जो नमक निकला है और इलेक्ट्रोलाइट्स निकले हैं उसको भी ये वापस बैलेंस करते हैं ताकि आपका शरीर हमेशा स्वस्थ बना रहे और उसमें किसी प्रकार की नमक की या दूसरे इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी भी ना हो। पांचवी चीज आप कर सकते हैं वो है डिटॉक्स वाटर या हम कहें इन्फ्यूजन वाटर। इसका भी इस्तेमाल करके आप अपने आप को बिल्कुल रिफ्रेश रख सकते हैं, हमेशा हाइड्रेटेड रख सकते हैं। और इसके अंदर भी काफी कम या लो कैलोरीज होती है, ना के बराबर, जिससे आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। तो ये डिटॉक्स और इन्फ्यूजन वाटर बनाने की भी विधि बहुत ही आसान है। इसके अंदर आप एक स्टील का या कांच का जग ले लें और उसके अंदर मटके का पानी डालें और उसके अंदर आप खीरे के पीसेस करके डालें, उसके अंदर आप संतरे के भी पीस डाल सकते हैं, उसके अंदर आप नींबू को भी स्लाइसेस में करके उसको डाल सकते हैं। इसके साथ ही साथ आप उसके अंदर कुछ और औषधियां जैसे कि आप उसके अंदर तुलसी के पत्ते डाल सकते हैं, उसके अंदर हम कहें धनिया डाल सकते हैं, उसके अंदर पुदीना डाल सकते हैं। इस प्रकार की चीजें अगर आप उसके अंदर डालते हैं तो आपको जबरदस्त फायदा मिलने वाला है। और इसके अंदर थोड़ा सा टेस्ट को और बेहतर करने के लिए उसके अंदर अगर आप दो तीन छोटे पीस तरबूज के भी डाल देते हैं तो अब आपका फ्लेवर भी बहुत अच्छा हो जाएगा और आपका हाइड्रेशन तो बेहतर होने वाला ही है और इन सब चीजों से आपके स्वास्थ्य को जबरदस्त फायदा मिलने वाला है। यहाँ पर जो एक बात इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आपको ये पानी छान कर नहीं पीना है, इसे आप सीधा डाल लें और उसके अंदर जिस प्रकार के ये थोड़े से फ्रूट्स आपको मिल रहे हैं उनको भी आप उस वक्त च्यू करके खा लें तो आपको फायदे ज्यादा होंगे। छठी चीज जो आपके फायदे की है वो है एक वेजिटेबल स्मूदी। हाँ जी, आप एक वेजिटेबल स्मूदी बना सकते हैं जिससे कि आपको जबरदस्त फायदे हों। इसके अंदर आप किन चीजों को शामिल कर सकते हैं उनको कृपया नोट कर लें। आप कोई भी पत्तेदार चीजें इसमें डाल सकते हैं। इसके अंदर आप पालक डाल सकते हैं, इसके अंदर आप धनिया डाल सकते हैं, पुदीना डाल सकते हैं, इसके अलावा आप इसके अंदर आंवला डाल सकते हैं, खीरा डाल सकते हैं और इसके अंदर आप टमाटर और हम कहें आधा चुकंदर भी डाल सकते हैं, जिससे अब आपको ये जबरदस्त फायदे मिलने वाले हैं। इसके अंदर अगर आप चाहें तो हल्का सा काला नमक या सेंधा नमक डाल सकते हैं और चुटकी भर इसके अंदर आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं, जिससे अब आपका टेस्ट भी बढ़िया होगा, आपको इन सबसे इतना जबरदस्त फाइबर और दूसरा न्यूट्रिशन भी मिलने वाला है और आपके शरीर को तो पानी मिलने ही वाला है, क्योंकि इसके अंदर 90 से 95% तो पानी ही है। और अंत में सातवीं चीज जो आपको हाइड्रेशन दे सकती है वो है स्पार्कलिंग वाटर, जिसको हम कार्बनाइज्ड वाटर या सोडा वाटर भी कहते हैं। लेकिन ध्यान रखें, जो भी आप यहाँ ले रहे हैं उसके अंदर किसी प्रकार की कोई भी शुगर या सॉल्ट नहीं मिलाया गया है, तो आपके लिए ये ज्यादा बेहतर है, क्योंकि जब काफी ऐसी चीजों के अंदर पहले से ही काफी चीनी या बहुत ज्यादा नमक मिला दिया जाता है तो वो अब आपके शरीर को नुकसान ज्यादा देता है। तो इसके भी काफी मिक्स्ड व्यूज आते हैं, लेकिन ज्यादातर स्टडीज में यह पाया गया है कि अगर आप कभी-कभार इस कार्बोनेटेड वाटर का इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर को ये नुकसान नहीं करता। हालाँकि अगर आप इसका लगातार इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर इस्तेमाल करते हैं, तो ये कुछ जगह आपको नुकसान भी कर सकता है। और इसीलिए मैं इसको अंत में बता रहा हूं कि कृपया इसका कभी-कभार इस्तेमाल करें कि अपना फ्लेवर चेंज करने के लिए, तो आपके लिए फायदा करेगा। और इसको आप अपने थोड़ा नींबू के साथ और साथ में थोड़ा पुदीना और धनिया के साथ लेंगे तो आपको फायदा होगा। और अगर आप इसमें हल्का सा चुटकी भर नमक डालना चाहते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं। कृपया किसी प्रकार की कोई चीनी या इसके अंदर और कोई मीठा सिरप ना डालें तो आपको फायदे ज्यादा होंगे। तो ये जो सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं, इसके अंदर आप हल्की सी चीनी या मैं कहूँ थोड़ा सा आप इसके अंदर किसी प्रकार का कोई शरबत मिला के लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, लेकिन जब जिस वक्त अगर आपने इमीडिएटली खाना खाना है उससे पहले अगर आपको ये दोपहर के अंदर refreshing ड्रिंक लेना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको बीच में ऐसे हाइड्रेशन के लिए पी रहे हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि कृपया उसके अंदर किसी प्रकार की चीनी ना डालें, क्योंकि जैसे ही चीनी का सिग्नल आपके दिमाग को मिलता है वो अपने आप में ऑटोमेटिकली एक मील बन जाती है और आपकी शुगर की जर्नी और आपकी weight loss journey को ये नुकसान दे सकती है। इसलिए मैंने इसके अंदर हम कहें कि जो शिकंजी हम इतने अच्छे से पीते हैं उसको भी शामिल नहीं किया है, क्योंकि मैं आपको ऐसी चीजें बताना चाहता हूं जिससे आपको फायदा हो और किसी प्रकार का कोई आपका वजन भी ना बढ़े और आपकी शुगर को भी दिक्कत ना हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये सारी चीजें आप अच्छे से समझ गए होंगे और इनका आप अच्छे से इस्तेमाल करेंगे और अपने और परिवार के स्वास्थ्य को और बेहतर रखेंगे और इस गर्मी में अपने और अपने परिवार को गर्मी से बचाकर उनके स्वास्थ्य को और अच्छा और बेहतर कर लेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ मेरी इस प्रकार की वीडियोस आपको पसंद आती होंगी। अगर आप उन्हें पसंद करते हैं तो कृपया उन्हें लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप उन्हें देख रहे हैं। अगर आप उन्हें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और यूट्यूब नोटिफिकेशन जरूर दबा दें, जिससे मेरी नई आने वाली यूट्यूब वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। आपकी weight loss journey में आप कहीं रुके हुए हैं, आपको कुछ समस्याएं हैं, आपको कुछ क्वेश्चंस हैं, आपको कहीं और क्लैरिटी चाहिए तो उनको भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। मैं स्वयं उन्हें पढ़ता हूं और मैं तुरंत उनका जवाब दूंगा। और कुछ क्वेश्चंस के लिए मुझे ऐसा लगा कि उन्हें एक डिटेल विश्लेषण की जरूरत है तो उनके लिए एक नया वीडियो बनाकर भी जल्दी प्रस्तुत करूंगा। नमस्कार, धन्यवाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें।